हैं आपके क्वेश्चन पे। हाँ जी अवनीश बताइए, तो फिर बाकी क्वेश्चन पे आते हैं ना।
सर एक क्वेश्चन भेजा है।
जी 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 हम्म अच्छा ये थोड़ा ट्राई करना पड़ेगा मुझे, है ना। ये कह रहा है कि consider the following regression model. तो ये तो हो गया आपका पॉलिनोमियल मॉडल है ना, मतलब क्या बोलते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। तो consider following regression model sir ने बताया था, सर ने कराए होंगे ना,
नहीं सर ने तो नहीं करा अभी तक।
तो पूछा नहीं आपने?
पूछा तो है कई बार।
तो क्लास में क्या बोले, कुछ तो बोले होंगे।
मैम कराएंगे अभी बाद में।
हाँ तो अभी क्लास बाकी है, हो सकता है कराएंगे, नहीं होता है फिर डिस्कस करते हैं। मुझे ट्राई करना पड़ेगा, मैं तो अभी नहीं किया हूँ। ये वाई टी जो है, ठीक है, ये पॉलिनोमियल इक्वेशन दे रखा है ना, जैसे सिंपल लीनियर रिग्रेशन होता है, तो यहाँ पे पॉलिनोमियल मॉडल पॉलिनोमियल है, पॉलिनोमियल इक्वेशन दे रखा है आपको।
ठीक है सर।
एंड uh, क्या बोल रहा है कि जो एप्सिलॉन टी है वो नॉर्मल म्यू वन है, ठीक है, for any t, then which of the following statement is are true. और alpha naught, alpha one, alpha two unknown parameter है। There is unbiased estimator of alpha one, unbiased estimator of alpha two, unbiased estimator of alpha naught, and there is unbiased estimator of mu. तो मुझे लगता है कि जैसे अगर यहाँ से आप फाइंड करते थे y बराबर अल्फा not plus, अगर सिंपल की बात करें x, तो इसमें अगर अल्फा वन का हम लोग निकाल लेते हैं तो वो जो आता था है ना, क्या S x y upon S x x, तो वहां से अल्फा not हम लोग लेते हैं y bar minus alpha one hat x bar, ये होता था ना सिंपल लीनियर रिग्रेशन मॉडल में।
हम्म।
अब जब हमारे पास अब मॉडल चेंज हो गया, तो मॉडल है alpha naught plus alpha one x plus alpha two x square. अब आप अगर आप लिस्ट स्क्वायर एस्टिमेटर से एस्टिमेटर तो निकाल लोगे, लेकिन आपको ये चेक करना पड़ेगा अनबायस्ड है कि नहीं।
सर बहुत लेंदी हो जाएगा एल एस सी यूज करने में, तीन इक्वेशन बनेगी।
हाँ, क्योंकि तीन वेरिएबल आ गया, तीन इक्वेशन तीन वेरिएबल। हम्म क्योंकि यहाँ से फिर हमें पहले जैसे मान लो है ना, तो आप कहीं ना कहीं alpha one hat alpha two hat, फिर जाके अल्फा not hat आएगा, क्या होगा वाई बार माइनस, है ना, ऐसा कुछ बना सकते हैं,
Alpha naught hat and alpha naught.
alpha one hat x bar और फिर minus alpha two hat one upon n summation x i square, यही ना।
हम्म।
इस तरह से मॉडल बनेगा। लेकिन क्वेश्चन है क्या ये अनबायस्ड होगा? यहाँ पे क्वाड्रेटिक टर्म हो गया ना, इसलिए प्रॉब्लम। वहाँ लीनियर था तो एक्सपेक्टेशन डायरेक्टली अप्लाई हो जाता है, तो इससे जो लीस्ट स्क्वायर एस्टिमेटर आता है वो अनबायस्ड भी आता है ना।
हम्म।
तो आपने ये पढ़ा है कि यहाँ पे जो लीस्ट स्क्वायर एस्टिमेटर्स हैं वही एम एल ई भी होता है और वही अनबायस्ड भी होता है।
यस।
इनफैक्ट ये ब्लू होता है, है ना, जो सिंपल लीनियर रिग्रेशन में, तो ये है।
हम्म। हम्म।
लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं होगा due to this quadratic term, क्योंकि ये एक्सपेक्टेशन आप डायरेक्टली लीनियरली तो अप्लाई कर नहीं सकते, तो ये वेरिएंस को इफेक्ट करेगा, ई एक्स स्क्वायर जो आएगा हम्म यहां से। तो क्या लगता है आपको, लगता है कि अल्फा not अगर एक्सपेक्टेशन लगाएंगे तो बस यही मेनली यही चेक करना है ना कि E of alpha one hat आएगा क्या, E of alpha two hat alpha two होगा क्या, E of alpha naught hat alpha naught आएगा क्या।
Yes sir, unbiased होगा नहीं होगा, हाँ।
क्वेश्चन ये है हमारे पास। फिर बाद में म्यू का एस्टिमेटर निकालने के लिए आपको वो जैसे उसमें निकालते थे आप लोग वैसा कुछ करना पड़ेगा, regression sum of square due to regression upon something ना।
यस।
तो मान लो यहाँ पे एप्सिलॉन आई हम लेते हैं नॉर्मल, वहाँ क्या लेते थे आप जीरो वन मान लो जब लेते थे, तो उसमें, या अगर म्यू कॉमा वन ले ले इसमें हम, तो इसमें क्या आता है, इसका एप्सिलॉन आई म्यू का अनबायस्ड एस्टिमेटर क्या आता है लीनियर मॉडल में? मान लिया आपने एप्सिलॉन आई लिया, नॉर्मल म्यू वन ले लिया ना, तो इसमें क्या आता है एस्टिमेटर, याद है आपको कुछ है थ्योरम म्यू का?
हम्म। अच्छा, alpha naught plus alpha one x में।
नहीं नहीं, हाँ हाँ, ये लीनियर मॉडल में जो एरर टर्म्स हैं एप्सिलॉन आई जो हैं, ये error normal mu comma one है, तो इसमें म्यू का एस्टिमेटर क्या आता है या म्यू का आ, वो क्या आता है,
सर आ जाएगा वाई माइनस वाई हेट आ जाएगा।
वाई माइनस वाई हैट, ये कुछ ऐसा आता था sum of square due to residual upon n minus two, ये क्या आता है?
हम्म। नहीं सर, वो तो वो तो एस एस है, वो तो सिग्मा स्क्वायर का आएगा।
अच्छा उसका आता है तो सिग्मा स्क्वायर, अच्छा तो वहां पे हम लोग ऐसे लेते थे,
जैसे सर यहाँ से वाई और वाई हेट निकाले सपोज।
हाँ हाँ एग्जैक्टली, जैसे वहां पे आप ये लेते थे, तो इसमें सिग्मा स्क्वायर का एस्टिमेटर जो मैं बता रहा था वो आता है ना, ये क्या आता,
हम्म S S residue M S residual S S residual upon n minus two.
हाँ S S residual upon n minus, ये सिग्मा स्क्वायर का है। अब अगर मैं सिग्मा स्क्वायर को वन करके म्यू को वो कर दूं तो उसके अकॉर्डिंग निकाल
Mu का वही आ जाएगा, वाई माइनस वाई हेट आ जाएगा।
वाई माइनस वाई हैट ना, तो अगर वैसा करते एप्सिलॉन आई अगर मैं लेता हूँ नॉर्मल म्यू कॉमा वन, ठीक है, तो mu hat y y i minus y hat
sigma. हाँ, एक बार देखना पड़ेगा।
निकालना पड़ेगा ना।
देखिए घट के हमको लग रहा है कि वाई हेट यहाँ पे alpha naught hat plus alpha one hat.
देखिए ये ये जो आपका हो जाएगा ये नॉर्मल जीरो वन हो जाएगा, है ना।
हम्म।
फिर अब यहाँ तो कोई पैरामीटर रहा नहीं।
वो नहीं सर, वो मॉडल लिखिए वाई आई इक्वल्स टू एक आपके केस में सिंपल में, और जो गिवन क्वेश्चन है उसमें क्या होगा नहीं होगा पता नहीं।
हाँ नहीं, वो तो सोचना पड़ेगा भाई, इससे कुछ रिलेट कर पाएंगे क्या? अगर लीनियर में आप अगर निकाल पाएंगे तो म्यू का भी एस्टिमेटर पूछा है ना, तो फिर उससे हम सोच सकते हैं क्या करेंगे।
हम्म।
एक तरीका लेंदी वे है कि पूरा हम वो निकाले, है ना, और नहीं तो ये
हम्म। मल्टीपल लीनियर रिग्रेशन सोच रहे थे, बट यहाँ t is running from one to hundred किया है, तो यहाँ हंड्रेड क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स बन रहा है, फिर उसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो फिर थ्री क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स जो एक्स डैश एक्स का इनवर्स एक्स डैश वाई होता है, वहाँ से बीटा कैप तीनों का आ जाएगा।
हाँ हम्म हम्म, हाँ हाँ
बट यही है यहाँ पे कि hundred cross three into three cross hundred का मल्टीप्लाई करना है,
अच्छा, तो
क्योंकि यहाँ t is running from one to hundred किया है ना।
नहीं तो म्यू मतलब क्या बोलते हैं, ट्रेडिशनल या ऐसे मैनुअल मल्टीप्लिकेशन नहीं होगा, ये मैट्रिक्स थ्योरी में बहुत सारे रिजल्ट्स हैं जो यूज होगा, कुछ इस तरह से आ जाएगा। तो मैनुअल में तो टाइम लग जाएगा काफ़ी, है ना।
शायद कुछ अ, ऐसा आ रहा है, वन वन आ रहा है, वन टू फिर टू का स्क्वायर, वन थ्री थ्री का स्क्वायर, ऐसे रो आ रहा है।
कुछ स्पेशल मैट्रिक्स आ सकता है जिसका कुछ, हम्म I think ये सॉल्व करना पड़ेगा, ये देखता हूँ सॉल्व करके फिर डिस्कस करते हैं। सो, अभी वो उसमें कितना मल्टीपल लीनियर रिग्रेशन करा दिया उन्होंने?
जी। Yes sir.
अच्छा मल्टीपल हो गया, तो अभी कितना बाकी है कुछ, ये उन्होंने हो गया जैसे सिलेबस में क्या है?
ऑलमोस्ट हो ही गया है, वही कॉकरन्स थ्योरम बताए थे लास्ट क्लास।
अच्छा तो वो तो लगभग स्टोकास्टिक का GATE का सिलेबस ना, ये है, तो ये सिंपल ये करा दिया उन्होंने, मल्टीपल हो गया, आर स्क्वायर is formula है, R square adjusted R square का फॉर्मूला ही है, There application उधर ये क्वेश्चन है।
हम्म।
फिर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ क्वाड्रेटिक फॉर्म, ये भी मोर और लेस
हाँ, यही लास्ट क्लास में थोड़ा सा बताए थे, मतलब बता दिए almost.
ये हो गया। फिर ये Fisher Cochran theorem, फिर गॉस मार्कोव थ्योरम, फिर टेस्ट ऑफ रिग्रेशन, ये I think शुरू में ही कराया था उन्होंने, ऐसा कुछ है ना, ये तो है।
Fisher Cochran theorem. हाँ हाँ। हम।
कॉन्फिडेंस लेवल भी करा दिया था। तो मेनली है कि ये वाला पार्ट डिस्कस करना है ना।
हम्म।
ये तो दो थ्योरम है, थ्योरम लिखा दो, प्रूफ करने में टाइम जाता है, करा भी सकते हैं अगर वो चाहेंगे तो, अदरवाइज प्रूफ की हमें जरूरत नहीं एंट्रेंस में, तो मैं तो स्किप ही करता हूँ।
हम्म,
Fisher Cochran Cochran theorem and Gauss Markov theorem है ना। ओके, तो गॉस मार्कोव थ्योरम तो I think famous है। क्या कहता है ये कि लीस्ट स्क्वायर एस्टिमेटर जो है वो सिंपल लीनियर रिग्रेशन में वही ब्लू है, है ना, यही कहता है।
ब्लू हम्म। हम्म।
हाँ बस हो गया। तो बाकी ऐसे मोर और लेस हो ही गया, बस प्रॉब्लम सॉल्विंग बाकी है। तो कल मैं उनको बोलता हूँ जो है, और नहीं होगा तो फिर देखेंगे कोशिश करके क्या होता है।
हम्म।
तो ये ऑलमोस्ट हो ही गया है।
ये अभी फिर उसके बाद ये स्टार्ट हो गया, एक नया टीचर एक और हमने <laughs> लाया है, वो देखेंगे। फिर ये तीन अलग अलग टीचर ना, एक इन्होंने पढ़ाया, दूसरे टीचर मल्टीवेरिएट वो पढ़ाएंगे, पुष्कल सर है, मेरे कलीग है यहाँ पे बी I T में ही, तो पढ़ा मतलब यहाँ पे जॉब करता है, वो भी P H D already.
वो मल्टीवेरिएट सर last time कौन पढ़ाया था?
Last time Pawan sir पढ़ाए थे तो। <clears throat>
नहीं, एक और कोई पढ़ाया था शायद लास्ट में।
हाँ योगेश, योगेश सर, हाँ वो योगेश, अच्छा तो योगेश है वो मेरा I I T Bombay का मतलब जूनियर है ऐसे, तो <clears throat> मतलब ऐसे दोस्त ही है मेरा वैसे तो।
रिकॉर्डेड। हाँ, काफी सही बता रहे थे।
तो वैसे ठीक है, देखते हैं अभी इस बार, अभी ये देखते हैं ये नया टीचर ट्राई करते हैं, बाकी रिकॉर्डिंग तो है ही पिछले साल का भी। तो ये पुष्कल सर ये पढ़ाएंगे, एक है क्या नाम उनका, दानिश शायद नाम है, वो ये पढ़ाएंगे, फिर देखते हैं कैसा रहता है। <clears throat>
हम्म, sir multivariate important है।
हाँ ये तो अच्छा मतलब
अभी तो सी एस आर NET में तो और टॉपिक है ना, ये तो कम है इसमें।
हाँ NET में थोड़ा और है, तो वो तो डिस्कस करेंगे, देखते हैं अभी कैसे है, सो उस बहाने हम भी सीख लेंगे, तो डिस्कस तो करना ही है। तो अभी एक बार एक गे, GATE का सिलेबस खत्म हो जाता है, फिर हम NET का अभी कंटिन्यू करेंगे, तो उसमें ये सब तो आएगा ही, फिर और आगे आएगा। तो एटलीस्ट GATE का एक बार कंप्लीट हो जाए, फिर NET का बैच अलग हो जाएगा, और GATE में पी वाई क्यू जैसे JAM का करा रहे हैं वैसे ही GATE में पी वाई क्यू कराएंगे ईयर वाइज, तो वो है पहले एक बार खत्म हो जाए, फिर NET का अलग से P Y Q topic wise discuss करेंगे। ठीक है, देखते हैं उस क्वेश्चन को देखना पड़ेगा।